अमेच चा के इंटर्वियू में CAA को लेकर विपक्ष के बयानों पर भी अमेच चाने पलटवार कि और कहा कि विपक्ष के पास कोई और काम नहीं है उनका इतिहास है कि वो जो कहते हैं वो करते नहीं है प्रधान मंत्री मोदी का इतिहास है कि प्रधान मंत्री मोदी की हर गा आप बताईए जो दिली के चीफ मिनस्टर हैं वो कहते हैं वो सवाल उठा रहे हैं उन्होंने कहा कि ये जो अंधा धुन लोग आएंगे बीजेपी उन्हें नागरिकता देगी उसे थेफ्ट रॉबरी रेप बढ़ जाएगा दिली के मुख्यमंत्री अपने ब्रश्टाचार के उजागर होने से अपना आपा खो बेटे हैं उनको मालूम नहीं है कि ये सारे लोग आ चुकी हैं अज भारत में ही रह रहे हैं सिर्फ इनको अधिकार नहीं मिला है वो अधिकार देने की बात है दो हजार चोदा तक जो आ गए इनको नागरिकता देनी है और इतनी ही चि चुनाव उनके लिए लोहे के चने चबाने जैसे हैं इसलिए वोट बेंक की पुल्टिक्स कर रहे हैं नौकरी का कहां सावाल है वो अल्रेडी यहां है और बंगलादेशी नौकरी का अधिकार नहीं मार रहे हैं क्या रोंग्याज नहीं मार रहे हैं इनके लिए तो आप को नौकरी नहीं दे पा रहे हैं और इनको आप लिए जी वो पार्टीशन के बैग्राउंड को भूल गई हैं साइद उनको जो निरासरी ताय थे जो रेफिजी जाय थे इनके परिवार के साथ एक चाय पीनी चाहिए और वो खरबो रूपय की संपती छोड़कर रेफिजी ब नाय है इन लोगों के मन में समवेदना नहीं है वो समत्य नहीं है वहाँ धर्म के आधार पर इनके परिवार की महिलाओं का गवरव छिना जाए अपमानित किया जाए क्या करेंगे वो इनकी वेदना हम भी नहीं सुनेंगे पचास में आ गए साथ में आ गए सत्तर में आ ग आज भी नागरिकता नहीं है भैजों को असपताल में दाखला नहीं मिलता है ढंकि लगारी कि नाम में वही बत दाफकर से हैं अपने नाम से प्रापटी नहीं ले। ले सकते हैं मतदान नहीं कर सकते हैं क्यूँ? क्या घुना है उनका? विभाजन का फैसला उन्होंने नहीं किया था कॉंग्रेस पार्टी ने किया था और उस वक्त सब ने कहा था कि जो आएंगे उसको हम नागरिकता देंगे अब अपने वादे से मुकर जाना मैं मानता हूं कि हमें तो कम से कम मंजूर नहीं है इनकी समवेदनाओं को भारतिय ज चाहिए और चुनाओं के पहले आ जाए